Hey guys, this is Shobhit and welcome back to my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम करने वाले कुछ प्रोफेशनल लेवल एडिटिंग, जिसके थ्रू आप भी अपने काफ़ी सारे फोटोज़ को एक अच्छे खासे लुक में कन्वर्ट कर सकते हो। और आज मैं आपको एडिटिंग करके दिखाने वाला हूँ Lightroom में। और Lightroom क्या एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। एंड काफ़ी टाइम बाद तो काफ़ी लोग कोविड के बाद ये न्यू ईयर में काफ़ी जगह घूमने गए होंगे, इधर गए होंगे, उधर गए होंगे और काफ़ी सारे पिक क्लिक करवाए होंगे। बट जब एडिट करने आप जाते हो तो आपको एक ही चीज़ समझ में आता है, सैचुरेशन थोड़ा बढ़ा के देख लेते हैं, ब्राइटनेस थोड़ा घटा के देख लेते हैं, इसको मतलब कौन सा फिट बैठ जाए बस उसमें जाके रोक देना है, उसके बाद उस चीज़ को अपलोड कर देना है। तो वो एक नॉर्मल लेवल एडिटिंग हो गया जहाँ जो हर जगह पे हमें देखने को मिलता है। बट मैं आज जो एडिटिंग के बारे में आपको बताने वाला हूँ वो थोड़ा नॉर्मल से अलग लेवल का मैं एडिटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। आज मैं आपको urban photography के बारे में बताने वाला हूँ, कैसे उसे एडिट किया जाता है। तो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन से Lightroom का लिंक से आप लोग Lightroom डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद कोई सा भी फोटो जो आपके पास है पहले उसे ओपन कर लो। जैसे मैं एग्जांपल के लिए एक फ़ोटो यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, सेम टी शर्ट में मेरा फ़ोटो है तो उसे मैं एडिट करने वाला हूँ। वैसे देखने में फ़ोटो तो काफ़ी शानदार है, काफ़ी अच्छा है, बट फ़ोटो में वो लेवल वाला बात नहीं है जो एक प्रोफेशनल Instagram में अपलोड करते हैं। और अब हम इसे सबसे पहले इसमें क्या करने वाले हैं कि सबसे पहले जो इसका ऑटो सेक्शन है ना, ऑटो सेक्शन काफ़ी सही काम करता है। ऑटो सेक्शन में क्लिक करोगे उसके बाद ही आपका फ़ोटो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे एडिट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप बोलोगे कि ये फ़ोटो भी उससे कुछ अच्छा होगा, बिफोर एंड आफ्टर में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिल जाता है। अब यहाँ से हमें क्या करना है, लाइट में जाना है। लाइट में जाने के बाद जैसे कि आप लोग वहाँ पे देख पा रहे होगे कि एक्सपोजर का ऑप्शन है और एक्सपोजर हमारे फ़ोटो में काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो थोड़ा सा उसे हम कम कर लेंगे, अराउंड, ठीक है, इतना कम ठीक रहेगा। अब उसके बाद हमें क्या करना है कि कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा घटा लेना है, कॉन्ट्रास्ट काफ़ी ज़्यादा है इस फोटो में। एंड then highlights के ऊपर जाते हैं तो हाईलाइट्स इसमें काफ़ी ज़्यादा, उससे भी थोड़ा कम कर लेना है। मैं पहले ही बता देता हूँ urban photography में थोड़ा फेडेड लुक रहता है, तो हम फेडेड लुक देने का कोशिश कर रहा हूँ इसे। एंड शैडो को हम लोग थोड़ा सा कम कर लेते हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे इस तरह का सेटिंग मिल गया। एंड वाइट्स वगैरह और ब्लैक में अभी कुछ हम लोग को छेड़छाड़ नहीं करना है, मैं आगे बताऊंगा यहाँ पे अभी क्या क्या हमें और करना है। ऊपर सबसे पहले आओगे तो यहाँ पे कर्व का ऑप्शन देखने को मिलता है। कर्व में हम लोग चले जाएंगे। कर्व में जाने के बाद यहाँ से इस एरो को थोड़ा सा उठा के इसे थोड़ा फेडेड लुक देने का कोशिश करेंगे एंड यहाँ से इसे यहाँ पे सटा देंगे। अब अब ये क्या हो रहा है, एक हॉकी स्टिक जैसा शेप बन रहा है, तो इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे ले लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे डन कर देंगे। बाकी और भी कलर्स के साथ है तो हमें उसके साथ नहीं करना है, हमें व्हाइट के साथ ये काम करना है, ठीक है। डन कर दिया। डन करने के बाद सेकंड जो ऑप्शन है कलर्स का, कलर्स में हम लोग चले जाएंगे। एंड यहाँ पे थोड़ा नीचे आओगे तो वाइब्रेंस का ऑप्शन है। वाइब्रेंस क्या करता है, ग्रीन एंड येलो होता है उसको थोड़ा सा इन्हांस कर देता है, तो हम थोड़ा सा और उसे इन्हांस करेंगे क्योंकि हमें येलो थोड़ा ज़्यादा चाहिए। और साथ ही साथ सेचुरेशन को भी थोड़ा बढ़ा लेंगे, थोड़ा सा और हमें कम करना पड़ेगा, आई थिंक ये 25 में ज़्यादा सही रहेगा। 25 में आ गए। अब यहाँ के बाद हमें क्या करना है, मिक्स वाला एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। मिक्स में यहाँ पे क्लिक कर देंगे, मिक्स में आ जाएंगे। उसके इसमें क्या होता है कि स्पेसिफिक कोई कलर को इसमें टारगेट किया जाता है। जैसे मेरे फोटो में यहाँ पर रेड कलर यहाँ पे टारगेटेड जैसे सबसे पहले दिख रहा है, तो रेड को हम थोड़ा सा येलोइश में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, yellow yellow and orange look में थोड़ा कन्वर्ट करने का कोशिश करेंगे, थोड़ा बैक इसे आ जाता है और सेचुरेशन इसका थोड़ा हम घटा देंगे, ठीक है, और थोड़ा सा ल्यूमिनेंस बढ़ा देंगे, जिसके कारण वो फोटो उभर के सामने आने लगेगा। इट मीन्स काफ़ी सही दिखने लगेगा। सेकंड हम चल जाते हैं ऑरेंज में। ऑरेंज में भी हमें सेम काम करना है, लेकिन ऑरेंज में इसमें थोड़ा ज़्यादा घटाना है, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा घटाना है। आ, इतना आई थिंक ठीक रहेगा, इतना ठीक रहेगा। उसके बाद सेचुरेशन को भी थोड़ा कम कर देंगे, नहीं तो हमारा फिर फेस है वो भी येलो तो थोड़ा दिखने लगेगा, तो उतना मज़ा नहीं आएगा देखने के बाद। अब यहाँ पे लुमिनेंस का जब बात आता है, लुमिनेंस को भी यहाँ पे भी हमें बढ़ा लेना है। अब बाकी जो येलो है, येलो पे हमें अच्छे से काम करना है। येलो मेन फोकस हमें येलो पे करना है। येलो का सेचुरेशन हमें बढ़ा देना है, क्योंकि एक urban photography में येलो बहुत ही मैटर करता है। येलो, ऑरेंज और रेड ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है, बाकी कलर से कोई मतलब हमें नहीं लगा हुआ है। उसके बाद फिर हम इसका थोड़ा सा लुक चेंज करने की कोशिश करेंगे। आपको अभी देख के लग रहा होगा थोड़ा ज़्यादा कुछ कम ज़्यादा हो गया है, बट अभी टाइम है गाइस, अभी थोड़ा सा रुको, इसमें और भी हमें कुछ कुछ ऐड करना है। लुमिनेंस को हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी तक ले चले जाएंगे। ट्वेंटी पे लुमिनेंस आ गया। अब ऐसा ही सेटिंग हम करेंगे। अब बाकी जितने भी चीज़ें उसको हमें और कोई भी कलर हमें नहीं चाहिए, तो सारा चीज़ को हम सेचुरेशन ख़त्म कर देते हैं। सेचुरेशन ख़त्म करने के बाद वो सारा कलर ख़त्म हो जाएगा। अब इसके बाद ही देखने में काफ़ी ज़्यादा शानदार फोटो लगने लगा है, बट अभी भी इसमें काफ़ी काम बाकी है। तो सबसे पहले हम इसे डन कर लेते हैं एंड डन करने के बाद नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसमें हम चले जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको काफ़ी सारी चीज़ देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले क्लियरिटी, हमें इसमें थोड़ा क्लियरिटी काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है, तो क्लियरिटी हमें थोड़ा ज़्यादा रखना है। इनफैक्ट हम मैं कर देता हूँ इसमें क्लियरिटी सिक्सटी सिक्सटी ठीक रहना चाहिए, बढ़ा लेना है, जिसके कारण आपका फ़ोटो जो है ना खुरदुरा खुरदुरा जैसा दिखने में लगेगा, तो उसके कारण थोड़ा लुक जो है ना थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो इसे हम थोड़ा बढ़ा लेते हैं एंड इस जगह पर इस ऑप्शन को थोड़ा सा हमें कम कर लेना है, जिसके कारण आपके साइड साइड से थोड़ा फ़ोटो ब्लैक ब्लैक देखने में लगेगा, जो कि आपको एक अच्छा एपिक लुक देता है। देन उसके बाद हम इसे यहाँ पर डन कर देते हैं। डन करने का ऑप्शन, अच्छा डन हो गया। अब इसके बाद हम फिर से वापस से लाइट में आ जाते हैं। लाइट में हमें क्या करना है, थोड़ा सा एक्सपोजर को अब बढ़ाना है, एक्सपोजर को थोड़ा सा बढ़ाना है। देन जो हाइलाइट्स है, हाइलाइट्स को और भी थोड़ा कम कर देंगे हम, ठीक है। उसके बाद अब नीचे आओ तो वो जो वाइट है, वाइट थोड़ा ज़्यादा हो गया है, तो वाइट में हमें क्या करना है, वाइट को थोड़ा बढ़ा लेते हैं।
उसके बाद ब्लैक्स को थोड़ा कम कर देंगे, बस। अब ये जो है डन हो गया। अब ये हो क्या रहा है कि अब जो है कंप्लीट urban photography का टेक्सचर में ये आ गया, और जो नॉर्मल फोटो था वो तो मतलब बढ़िया फोटो था ही, बट ये जो है ये थोड़ा एक अलग एपिक लेवल का फोटो हो जाता है। और अब इसमें मैं आपको एक अलग सेटिंग दिखाता हूँ, जहाँ पे जैसे ये ये फोटो मैंने यहाँ पे सारा कुछ कर लिया, इस जगह पे मुझे ऑप्शन मिलता है कॉपी करने के लिए। जो मैंने जितना भी सेटिंग्स यहाँ पे सेट किया है सबको मैं एक साथ कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद अब अगर आपके पास कोई और फोटो है उसमें सेम सेटिंग को पेस्ट करना है तो बस यहाँ से बैक करना है। काफ़ी सारे फोटो मैंने यहाँ पे पहले से लगा रखे हैं, जैसा कि आपको देखने में लग रहा हो। तो मैं एक फ़ोटो को सिलेक्ट करता हूँ तो ये फ़ोटो खुल गया। यहाँ पे अब हमें थ्री डॉट में क्लिक करना है, जस्ट जहाँ पे मैंने कॉपी किया था उसके जस्ट नीचे एक ऑप्शन और देखने को मिल रहा होगा पेस्ट करने के लिए। तो जैसे ही हम पेस्ट करेंगे बस उसके बाद आपका जो फोटोग्राफी है जो मैंने पहले एडिटिंग किया था सेम उसी में कन्वर्ट हो जाएगा। आफ्टर में कितना ज़्यादा फ़र्क आपको देखने में लग रहा होगा। वो एक नॉर्मल जो फोटो था उसे तो हम नॉर्मली अपलोड करते हैं, बस इसका एक अलग ही लेवल का एडिटिंग है जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो। जैसे ये फोटो अब आपको लग रहा है कि नहीं मुझे जो पीछे स्काई है, स्काई मुझे वही रंग का चाहिए था, तो यहाँ पे आप चले जाओ कलर्स में, कलर्स में जाने का मिक्स में चले जाओ, स्काई कौन सा कलर का है तो यहाँ पे हम ब्लू सिलेक्ट कर लेते हैं और उसको बढ़ा देते हैं बस। उसके बाद बस और कुछ नहीं करना है, कंप्लीट नहीं बढ़ाना है, बस इतना। अब देखो ये फोटो उससे भी और ज़्यादा तगड़ा होगा। इट मीन्स यहाँ पे ना आपका क्रिएटिविटी ज़्यादा काम करना चाहिए। मैंने छोटा सा आपको एग्जांपल दिया, बाकी इस चीज़ को जाके आप अपलोड कर सकते हो। और मैंने Instagram का भी लिंक इधर कहीं मैं डाल देता हूँ, तो यहाँ से आप मेरे Instagram हैंडल में भी जा सकते हो। मैं इस तरह के काफ़ी सारे फ़ोटो अपलोड करता हूँ। आपको और कौन सा कौन सा थीम में फ़ोटो ज़्यादा पसंद है मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताना, मैं उसमें भी एडिटिंग करके देखूंगा। बाकी गाइस ये वाला वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। बाकी मैं मिलता हूँ चैनल के नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।